आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि दोस्तों अगर आप फेसबुक चलाते हो तो फेसबुक में जो ये स्टोरी ऊपर में लगा हुआ रहता है दोस्तों, इसे आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे होंगे यहाँ ऊपर में स्टोरी आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो भी स्टोरी लगा हुआ है दोस्तों, इसे अगर आपको देखने में कुछ अच्छा ही लगता है दोस्तों तो आप इसे डाउनलोड करना सोचते हैं। तो आप इसे कैसे डाउनलोड करते हैं इसी के बारे में मैं इस वीडियो में बताया हूँ। इसे आप इजी एंड स्टेप स्टेप में बताया हूँ दोस्तों, बहुत ही इजी स्टेप में दोस्तों आप आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपसे मिस ना हो। दोस्तों जैसे आप फेसबुक ओपन करते हैं और फेसबुक में आपका कोई भी स्टोरी लगा हुआ है, जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एक स्टोरी लगा हुआ, आप इस पर क्लिक करते हैं और ये क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इसे डाउनलोड करने के लिए सोचते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि जहाँ से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप इसे डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के बारे में मैं बताऊँगा कि आप इसे कैसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर पे जाना है और एक छोटा सा एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, सेव स्टोरी फॉर फेसबुक लिख करके सर्च करना है और इसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। हम पहले से इंस्टॉल किए हुए हैं दोस्तों, वैसे इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां से भी जा कर के आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको सिंपली यहाँ लॉग इन विथ फेसबुक पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो चार सेकेंड वेट करना है और वेट करने के बाद दोस्तों इसे जो है यहाँ पर चलिए दोस्तों वेट कर लेते हैं। और वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी और पासवर्ड दे करके इसे लॉगिन कर लेना है। चलिए हम इसे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद उसके बाद दोस्तों आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद इसे लॉगिन कर लेना है। चलिए हम इसे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको जो है ओके पर क्लिक कर देना है। चलिए ओके पर क्लिक कर देते हैं। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपका पोस्ट होगा वो पोस्ट आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों फेसबुक का। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आपको स्टोरी का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी फेसबुक में स्टोरी लगा हुआ है वो स्टोरी यहाँ आ चुका है। अब इसे डाउनलोड कैसे करना है उसके लिए दोस्तों आपको उस स्टोरी पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप स्टोरी पर क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ देखिए आपका स्टोरी ओपन हो चुका है। अब इसे यहाँ से आप प्ले भी कर सकते हैं। जैसे ही प्ले किए दोस्तों, हम इसको यहाँ अभी प्ले नहीं करेंगे दोस्तों, नहीं तो कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसे ही प्ले करते हैं यहाँ नीचे में आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है।
अब आपको सिंपली करना क्या है, इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अलाउ कर देना है, जो भी परमिशन मांगेगा उसे अलाउ कर देना। उसके बाद दोस्तों ये देख सकते हैं डाउनलोडिंग हो रहा है। डाउनलोडिंग होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप इसे आप देख सकते हैं ये जो है डाउनलोड हो चुका है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका स्टोरी आ चुका है। आप चाहे तो इसे यहाँ से प्ले भी कर सकते हैं, वरना यहाँ से आप इसे आप चेंज भी कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए एक ऐड आ चुका है, इस ऐड को हमने कट कर दिए। और दोस्तों यहाँ पर आप जो है इसे आप डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आप आसानी से जो है यहाँ पर टू लाइन पे क्लिक कीजिएगा। डॉट बिंदु पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। आपको इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों ये देखिए डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो गया है। और इस तरीक़ा से आप अपना गैलरी में इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों अभी भी वीडियो समझने में कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।